तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नवंबर महीने, अक्टूबर महीने और सितंबर महीने तीनों का डेटा दिखाई दे रहा है। और नवंबर महीने में onpassive.com web portal पर 1.1 मिलियन Traffic आया है। वहीं ओ फाउंडर डॉट नेट पर पाँच सौ बासठ दशमलव पाँच के Traffic आया है। और यदि हम अक्टूबर महीने की बात करें तो अक्टूबर महीने में onpassive.com web portal पर 1.5 मिलियन Traffic आया है। Finally onpassive.com web portal का नवंबर महीने का Traffic डिटेल का डेटा आ गया है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे, क्योंकि नवंबर महीने का जो Traffic डिटेल का डेटा आया है वह अक्टूबर महीने से काफ़ी बेहतर है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है mantan Sharma. onpassive.com web portal का नवंबर महीने का ग्लोबल रैंक सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पंद्रह है, कंट्री रैंक नौ हज़ार छः सौ सतहत्तर है, कैटेगरी रैंक दो सौ चौदह है। वहीं टोटल विजिटर एक दशमलव एक मिलियन है, बाउंस रेट उनचास दशमलव नौ परसेंट है, पेज पर विजिट पाँच दशमलव उन्नीस है, एवरेज विजिट ड्यूरेशन तीन मिनट आठ सेकेंड है। यानी onpassive.com web portal पर नवंबर महीने में कुल 1.1 मिलियन Traffic आया है और 1.1 मिलियन आने वाले Traffic ने तीन मिनट आठ सेकेंड तक onpassive.com web portal को स्क्रॉल किया है, onpassive.com web portal पर विजिट किया है। अब हम बात करते हैं onpassive.com ranking by traffic के बारे में, यानी onpassive.com web portal कितने नंबर पोजीशन पर रैंक कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं onpassive.com web portal 214 नंबर पोजीशन पर रैंक कर रहा है, जो नवंबर महीने का डेटा है। वहीं अक्टूबर महीने में onpassive.com web portal दो सौ तिहत्तर नंबर पोजीशन पर रैंक कर रहा था और सितंबर महीने में onpassive.com web portal 107 नंबर पोजीशन पर रैंक कर रहा था। यानी नवंबर महीने में onpassive.com web portal दो सौ तिहत्तर नंबर पोजीशन से छलांग लगाकर 214 नंबर पोजीशन पर आ गया है। वहीं यदि हम कंट्री रैंक के बारे में बात करें तो कंट्री रैंक में onpassive.com web portal सितंबर महीने में 4507 नंबर पोजीशन पर था, अक्टूबर महीने में ग्यारह हज़ार नौ सौ उनचालीस नंबर पोजीशन पर था, वहीं नवंबर महीने में 9677 नंबर पोजीशन पर है। और यदि हम ग्लोबल रैंक के बारे में बात करें तो नवंबर महीने में onpassive.com का ग्लोबल रैंक सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पंद्रह नंबर पोजीशन पर है। वहीं यदि हम अक्टूबर महीने की बात करें तो अक्टूबर महीने में चौंतीस हज़ार सात सौ उनहत्तर नंबर पोजीशन पर था।
और सितंबर महीने में 17,948 नंबर पोजीशन पर था। यानी अक्टूबर महीने की अपेक्षा नवंबर महीने में onpassive.com web portal पर बेहतर Traffic आया है। अब हम बात करते हैं onpassive.com traffic and engagement analysis के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नवंबर महीने, अक्टूबर महीने और सितंबर महीने तीनों का डेटा दिखाई दे रहा है। और नवंबर महीने में onpassive.com web portal पर 1.1 मिलियन Traffic आया है। वहीं ओ फाउंडर डॉट नेट पर पाँच सौ बासठ दशमलव पाँच के Traffic आया है। और यदि हम अक्टूबर महीने की बात करें तो अक्टूबर महीने में onpassive.com web portal पर 1.5 मिलियन Traffic आया है और ओ फाउंडर डॉट नेट पर पाँच सौ चौंसठ दशमलव आठ के Traffic आया है। और सितंबर महीने में onpassive.com web portal पर 2.5 मिलियन Traffic आया है और ओ फाउंडर डॉट नेट पर 1.7 मिलियन Traffic आया है। यानी Traffic एंड इंगेजमेंट Analysis में onpassive.com web portal थोड़ा डाउन हुआ है। अक्टूबर महीने की अपेक्षा नवंबर महीने में Traffic एंड इंगेजमेंट Analysis का ग्राफ थोड़ा नीचे आया है। अब हम बात करते हैं onpassive.com web traffic by country के बारे में, यानी किस कंट्री से ज़्यादा लोग onpassive.com web portal पर विजिट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं onpassive.com web portal पर सबसे ज़्यादा यूनाइटेड स्टेट के लोग विजिट करते हैं, जो 20.3% है। उसके बाद इंडिया से है, इंडिया वाले 15.2% विजिट करते हैं। उसके बाद जर्मनी से है, जर्मनी के लोग 14.1% विजिट करते हैं। उसके बाद स्विट्ज़रलैंड से है, यहाँ से 7.11% लोग विजिट करते हैं और बांग्लादेश से 6.23% लोग विजिट करते हैं और अदर में सैंतीस दशमलव बयालीस परसेंट के लोग हैं। यानी onpassive.com web portal पर सबसे ज़्यादा विजिट करने वाले लोग यूनाइटेड स्टेट्स से हैं, उसके बाद इंडिया से हैं। अब हम बात करते हैं onpassive.com website traffic demographics के बारे में, यानी onpassive.com web portal पर किस वर्ष के लोग, किस आयु के लोग सबसे ज़्यादा विजिट करते हैं। तो सबसे ज़्यादा विजिट करने वाले लोग 35 से 44 वर्ष के हैं, जो 23.26% विजिट करते हैं। उसके बाद 45 से चौवन वर्ष के लोग 19.56% विजिट करते हैं। उसके बाद 25 से 34 वर्ष के लोग 19.74% विजिट करते हैं। उसके बाद 55 से चौंसठ वर्ष के लोग 18.5% विजिट करते हैं। उसके बाद पैंसठ वर्ष से ऊपर के लोग 9.73% विजिट करते हैं और 18 से 24 वर्ष के लोग 9.66% विजिट करते हैं। यानी सबसे ज़्यादा विजिट करने वाले लोग 35 से 44 वर्ष के हैं, जो 23.26% विजिट करते हैं। अब हम बात करते हैं onpassive.com top traffic source के बारे में, यानी onpassive.com web portal पर कहां-कहां से Traffic आता है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्ट से उनचास दशमलव तेरह परसेंट Traffic आता है और रेफरल के द्वारा सत्रह दशमलव इक्कीस परसेंट Traffic आता है और सर्च के द्वारा उन्नीस दशमलव इक्यानवे परसेंट Traffic आता है और पेड सर्च से जीरो Traffic आता है। वहीं सोशल मीडिया से चार दशमलव अड़तालीस परसेंट Traffic आता है, मेल के द्वारा नौ दशमलव आठ परसेंट Traffic आता है और डिस्प्ले के द्वारा पॉइंट उन्नीस परसेंट Traffic आता है। यानी सबसे ज़्यादा Traffic डायरेक्ट से आता है जो उनचास दशमलव तेरह परसेंट है और डायरेक्ट से वही Traffic आता है जो ONPASSIVE को जानने वाले हैं, पहचानने वाले हैं। वे ONPASSIVE के फाउंडर हो सकते हैं, ONPASSIVE के यूजर हो सकते हैं जो पहले से ONPASSIVE को यूज करते हैं। उनचास दशमलव तेरह परसेंट यानी लगभग आधा Traffic ONPASSIVE के फाउंडर और यूजर हैं जो ONPASSIVE को पहले से जानते हैं, उन्होंने ecosystem में अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है। अब हम बात करते हैं social media traffic to onpassive dot com, यानी onpassive dot com web portal पर किस किस सोशल मीडिया से Traffic आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यूट्यूब से सैंतालीस दशमलव तिरपन परसेंट Traffic आता है, फेसबुक से सत्ताईस दशमलव पच्चीस परसेंट Traffic आता है, WhatsApp से सात दशमलव अठहत्तर परसेंट Traffic आता है, टेलीग्राम से तीन दशमलव तिरसठ परसेंट Traffic आता है, ट्विटर से तीन दशमलव चौबीस परसेंट Traffic आता है, वहीं अदर से दस दशमलव संतावन परसेंट Traffic आता है। यानी सोशल मीडिया के द्वारा सबसे ज़्यादा Traffic यूट्यूब से आता है जो सैंतालीस दशमलव तिरपन परसेंट है। यानी onpassive dot com web portal पर लगभग आधा Traffic यूट्यूब के द्वारा मूव किया जाता है। यूट्यूब वीडियो के द्वारा ही onpassive dot com web portal पर Traffic को मूव किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी को अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment में पूछ सकते हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।